हाँ जी very very good evening start करते हैं। लास्ट क्लास में हमने क्या स्टार्ट कर लिया था सर? लास्ट क्लास के अंदर हमने स्टार्ट कर लिया था। लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट कर लिया था branch account, बड़ा छोटा सा चैप्टर और अच्छा चैप्टर। इसमें से सवाल पंद्रह नंबर का, देखो कुछ एक ऐसे चैप्टर हैं जिसमें से पंद्रह नंबर से कम के सवाल नहीं बनते हैं। अब एग्जामिनर के ऊपर है, वो दस का भी दे सकता है, बाकी पंद्रह का हर बार अभी तक आता है, जिसमें से एक है final account, एक है ब्रांच। ये दोनों ऐसे चैप्टर हैं जिसमें से पंद्रह पंद्रह के आएँगे। तो एक तरीके से मान के चलो आपका पिछहत्तर का पेपर है तो तीस नंबर का हो गया, यानी आपका अप्रोक्स फोर्टी परसेंट के आसपास इसी में से पेपर बन जाते हैं सिर्फ़ दो चैप्टर के करने के। यानी जो बच्चे सिर्फ़ ये दो चैप्टर कर लेते हैं ना, एक final account एक ब्रांच, और दोनों क्वेश्चन आ जाते हैं तो समझ लो वो हो गए पास। पूरे सिलेबस की बात करूँ, आपको पास होने के लिए चाहिए तीस नंबर, तीस नंबर सेवेंटी फाइव परसेंट का आप निकालोगे तो अप्रोक्स फोर्टी परसेंट के आसपास बन जाता है, ठीक है ना। तो ब्रांच के अंदर हमने क्या देखा था सर, फटाफट देख लेते हैं। ब्रांच के अंदर देखा था branch account कौन सा होता है हमारा, अगर देखा जाए इंडियन ब्रांच की बात कर लें जिसको इनलैंड ब्रांच भी बोलते हैं, इसके अंदर दो पार्ट था हमारा, एक था डिपेंडेंट ब्रांच, एक था इंडिपेंडेंट ब्रांच। इन, हम डिपेंडेंट ब्रांच सीखेंगे, इंडिपेंडेंट ब्रांच हमारे सिलेबस में नहीं है, फॉरेन ब्रांच भी हमारे सिलेबस में नहीं है। डिपेंडेंट ब्रांच के अंदर भी दो पार्ट था, एक डेटर सिस्टम, एक stock debtor system. Debtor system system और स्टॉक डेटर सिस्टम में बड़ी सीधी सी बात थी सर, हम क्या सीख रहे हैं सर, प्रॉफिट एंड लॉस बनाना। अगर डेटर सिस्टम और स्टॉक डेटर सिस्टम में भी बात करते हैं, फटाफट से देखिए हम क्या सीख रहे हैं सर, प्रॉफिट एंड लॉस बनाना। प्रॉफिट एंड लॉस बनाने का मतलब सर क्या बना रहे हैं हम, branch account बना रहे हैं। branch account के अंदर क्या होता है सर, इधर सारे एसेट्स लिखो, उसका क्लोजिंग बैलेंस लिखो। सारे एसेट्स का क्लोजिंग बैलेंस का मतलब एक एसेट्स ऐसा है जिसका अकाउंट बनाना पड़ेगा जो कि है डेटर अकाउंट, जिसका हम अलग से अकाउंट बना लेंगे। और इधर क्या आएगा सर, गुड सेंट। और यहाँ पे सर खर्चे लिखे जाएँगे, कौन से खर्चे लिखे जाएँगे, जो कि हेड ऑफिस पेमेंट कर रहा है वो खर्चे यहाँ पे लिखे जाएँगे। और अगर कोई हमने हेड ऑफिस को डायरेक्ट रिटर्न किया है तो वो कहाँ आ जाएगा हमारा, बाय साइड। और इसी तरीके से यहाँ से हमारा या तो प्रॉफिट निकल जाएगा या फिर लॉस निकल जाएगा। फटाफट देखते हैं डेटर अकाउंट। डेटर अकाउंट क्या होता है कि हमारा डेटर एसेट्स है तो to balance BD by balance CD. अगर डेटर की बढ़ाने की बात करें तो दो ही रीजन बढ़ने का है, एक हमारा क्या होता है क्रेडिट सेल्स, दूसरा रीजन अभी देखते हैं घटने के रीजन क्या है। अगर आपको डेटर से पैसे मिल गए, कलेक्शन फ्रॉम डेटर, या फिर बीआर आपने किसी को दे दिया तब भी घट जाएगा डेटर, बैड डेट से भी घट जाएगा, डिस्काउंट से भी घट जाएगा, रिटर्न से भी घट जाएगा। लेकिन अगर बीआर डिसऑनर्ड होगा तो डेटर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसके अंदर एक बात मैंने बोला था याद रखना है कि आपका जो भी डेटर होता है उसके अंदर कभी भी प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स नहीं आता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो हमने फॉर्मेट देखा था उस बेस पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट से। ये आपकी किताब का ही क्वेश्चन है, किताब का क्वेश्चन जे आर मोंगा बुक का सवाल नंबर वन, इसको हम अभी करने वाले हैं। फॉर्मेट फटाफट से देखिए, हम बना लेंगे अभी। हमने देखा था इसके अंदर भी दो पार्ट थे, एट कॉस्ट एट आईपी। आज एट कॉस्ट खत्म कर लेंगे, कल एट आईपी खत्म हो जाएगा, परसों स्टॉक डेटर खत्म हो जाएगा, क्योंकि मैं रेगुलर क्लास लूँगा।
चलिए सर फॉर्मेट मैं भी बना लेता हूं, आप भी बना लीजिए ब्लैंक फॉर्मेट। सर दो ही अकाउंट तो बनने हैं, एक बनना है सर branch account, सर ये कौन सा अकाउंट बना रहे हो? Branch account. और एक बनाएंगे कौन सा अकाउंट? हालांकि देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या रिक्वायरमेंट है। कहता है prepare Hyderabad branch accounts goods send to branch account in the books of HO. एक गुड्स सेंड टू ब्रांच भी बनाना है, तो इस वाले ब्रांच को मैं बाद में लूंगा, अभी इस ब्रांच को ना मैं लेके नहीं चलूंगा, गुड्स सेंड टू ब्रांच, तो इसको काट देते हैं हम, ठीक है। वो कुछ नहीं होता, बस लिखना होता है हमें बैलेंस। अभी क्या बनाना है, सिर्फ हैदराबाद ब्रांच। अब डेटर अकाउंट हमारा बनेगा या नहीं बनेगा डिपेंड, अगर दो बातें मिल जाए ना इस अकाउंट क्वेश्चन में तो डेटर अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है। क्या क्या, एक कलेक्शन फ्रॉम डेटर और एक डेटर का बैलेंस सीडी। ढूंढते हैं क्या कलेक्शन फ्रॉम डेटर गिवन है यहाँ पे, ये रहा कैश रिसीव फ्रॉम लेजर, इसी को तो बोलते हैं collection from debtor, cash receive from ledger. इसको और थोड़ा बड़ा कर देते हैं आपके लिए, अब ठीक है। चलिए सर यहां पे अगर ध्यान दें तो सर एक देखिए यहां पे लिखा है ना सर क्या, कलेक्शन फ्रॉम, किधर चला गया भाई, ये रहा collection from ledger, that is cash receive from debtor. एक बात तो मिल गई, अब दूसरी चीज और ढूंढनी है, क्या ढूंढनी है सर? बैलेंस सीडी, यानी डेटर का क्लोजिंग बैलेंस क्या है हमारे पास। तो यहाँ क्लोजिंग बैलेंस में देखो डेटर का क्लोजिंग बैलेंस, ऐसा मत समझना कई बार क्वेश्चन मार्क डाल देते हैं, ये दोनों मिल गया तो भैया अब हमें डेटर अकाउंट नहीं बनाना, तो अब हमारा सारा का सारा जो काम चलने वाला है वो यहीं से चल जाएगा branch account से, ठीक है ना। चलिए फटाफट से करते हैं अब हम। अब देखो हमने सीखा था पी एंड एल, सबसे पहले क्या करते हैं ओपनिंग बैलेंस। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है भाई इतनी देर से। ये कहता है P and company Chennai send goods to branch Hyderabad. Chennai का एक हेड ऑफिस है और ये अपना भेजता कहां पे, हैदराबाद में सामान बेचता है। The branch sell goods cash and credit, भैया ब्रांच दोनों सामान बेचता है, उधार भी और नगद भी। All the proceeds realise by the branch sent to head office. Proceeds का मतलब होता है जितना पैसा कैश का आता है ब्रांच के पास वो किसको भेज देता है, हेड ऑफिस को। जब कभी भी ब्रांच हेड ऑफिस को कुछ भी भेजता है तो उसको क्या नाम से मैंने बोला था, रेमिटेंस। उसको किस नाम से बोला था, रेमिटेंस। कहां आता है, डेबिट में या क्रेडिट में? क्रेडिट में आएगा आपका, ठीक है ना। इसके बाद कहता है expense meet by head office. देखिए स्पेशली लाइन मेंशन होगा expense meet by head office, इसका मतलब सर यहां पे सारे एक्सपेंसेस आने वाले हैं, क्योंकि एक्सपेंस कौन दे रहा है, हेड ऑफिस दे रहा है। Petty expense which meet by the branch, कहता है भैया पेटी एक्सपेंस तो ब्रांच ही देगा, हेड ऑफिस नहीं देगा। Cash sent by head office against regard, लेकिन हेड ऑफिस ने फिर भी कुछ खर्चे के लिए पैसे भेज दिए हैं।
The branch की sales journal debtor ledger only. कहता है कि भैया ब्रांच जो सेल्स जर्नल है ना, डेटर लेजर ओनली, यानी डेटर सिस्टम फॉलो कर रहा है। कह रहा है सेल्स जर्नल और डेटर, यानी ये सिस्टम फॉलो कर रहा है। The following list transaction between the head office and branch में कुछ हुआ इकतीस मार्च तक। कहता है सर ओपनिंग बैलेंस है, गुड्स सेंट है, goods return by the branch और क्रेडिट सेल्स, कैश सेल्स, सारी चीजें हैं जो कि हम लिख लेते हैं फटाफट से। तो सर सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस कहाँ आएगा बताइए, मैंने सिखाया आपको। टू साइड में आ जाएगा, क्या लिखें, to balance, to balance BD. क्या क्या आएगा सर? सबसे पहले स्टॉक, स्टॉक के बाद डेटर, सर पेटी कैश भी बताया था। अब फटाफट अमाउंट लिख लेते हैं, पांच पैंतीस, पांच पैंतीस। तो देखो इतना आसान है ना, और तो कुछ है नहीं, बाद में टोटल कर लेंगे। गुड्स सेंट कहाँ आएगा? इधर ही आएगा सर, गुड्स सेंट इधर ही आ जाएगा। गुड्स सेंट कितने आ गए फटाफट देख के बताइए। ये रहा हमारा गुड्स सेंट टू ब्रांच चालीस हजार। इसके बाद आ जाते हैं गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच। अगर डेटर रिटर्न करता तो, तो डेटर में, ब्रांच ने रिटर्न किया तो यहां आ जाएगा रिटर्न। और सर कितने का रिटर्न? पच्चीस सौ का, याद है ना आपको। इसके बाद आगे देखें तो कैश सेल्स, तो by remittance, by remittance sir sales cash में कितने का? और कहता है लेजर से कलेक्शन तैंतीस हजार, तो सर डेटर से तैंतीस हजार। आगे कहता है goods return by debtor, debtor ने रिटर्न किया तो कहां जाएगा? डेटर अकाउंट के अंदर। क्या बना रहे हैं हम डेटर अकाउंट? नहीं बना रहे तो छोड़िए फिर इसको, ये मेरे किसी काम का नहीं है। डिस्काउंट अलाउड कहां जाता है? डिस्काउंट अलाउड डेटर अकाउंट में। क्या हम डेटर अकाउंट बना रहे हैं? नहीं बना रहे, क्योंकि क्लोजिंग दे रखा है, तो ये भी किसी काम का नहीं है। ऑल्दो डेटर बना भी लोगे ना तो कोई मार्क्स कटने वाला है नहीं। बैड डेट्स कहां जाता है? डेटर अकाउंट में, हम बना ही नहीं रहे debtor account. Branch expense meet by HO, देखो साफ साफ कह दिया पंद्रह सौ रुपए, तो भैया एक्सपेंस यहां डालेंगे और पंद्रह सौ रुपए लिख देंगे, बात ही खत्म। पांच हजार है, पंद्रह सौ है, ये है। सैलरी एंड वे, एक मिनट, ये तो हेडिंग है भाई, ये तो हेडिंग है। अब आगे कहता है सैलरी वेजेस, सर सैलरी कितने का? पांच हजार। और उसके बाद रेंट कितने का? तीन हजार। इसके बाद टेलीफोन एक हजार। इसके बाद क्या कहता है, अदर एक्सपेंस पंद्रह सौ, अदर एक्सपेंस पंद्रह सौ। आगे कहता है closing balance at branch, branch के कुछ क्लोजिंग बैलेंस है तो यहां लिखते हैं हम बाय क्लोजिंग। क्या क्या है सर, स्टॉक कितने का, नौ हजार। चेक करिए, डेटर भी होना चाहिए, डेटर कितना है छह हजार, पेटी कैश भी होना चाहिए सौ रुपए। बात खत्म। टोटल कर लेते हैं इसका पांच तीन आठ, इसका टोटल कर लेते हैं पांच तीन आठ एक नौ। हाँ
ब्रांच और पेटी कैश
ये रह गया, कहाँ है,
ये क्लोजिंग से पहले क्लोजिंग से पहले।
अच्छा ये रह गया बारह सौ, कोई बात नहीं, बारह सौ रुपये यहां आ जाएगा। जब कभी भी हमें हेड ऑफिस भेजेगा ना पैसा तो हम यहां लिख लेंगे पेटी कैश इस साइड में, पेटी कैश। इसके ऊपर कहानी समझेंगे ना बाद में। कितने रुपए भेजा हमें, बोला ले भाई बारह सौ रुपए से खर्च कर दे, तो मैंने खर्च कर दिया, हेड ऑफिस ने भेजा तो मैंने यहां डाल दिया। इसके पीछे एक्चुअल लॉजिक क्या है, जब हम स्टॉक डेटर सिस्टम पे आएंगे तो समझ जाएंगे हम। वहां पे भी पेटी कैश आएगा लेकिन वहां दूसरे तरीके से आएगा। अब इधर आ जाते हैं, नौ और छह पंद्रह हजार एक सौ, यही है ना, पंद्रह और तैंतीस पैंतालीस। अब फटाफट टोटल करके प्रॉफिट बता दो, टोटल करिए, इधर का बताना, पंद्रह, ये टोटल माइनस कर दो। अरे भाई फटाफट माइनस करो, फुर्ती दिखाओ। आप क्या देख रहे हो फोन में, कौन सी कहानी है अभी? कैलकुलेटर अभी तक तो एक जवाब नहीं आया आपका, तो कौन सा कैलकुलेटर है? और कैलकुलेटर फोन में किसने बोला चलाने के लिए?
पाँच
कि... हाँ
पाँच हजार दो सौ पचास।
आंसर चेक करिए, आंसर चेक कर लें किताब में, अगर ये आ रहा है तो ठीक, नहीं तो दोबारा आपको ही करना होगा। ठीक है, समझ में आया क्या है? इसमें डेटर अकाउंट मैंने नहीं बनाया, लेकिन इतनी सारी जानकारी थी जिसे मैंने छोड़ दिया। किसी को लगता है सर ये डेटर में जाना चाहिए, तो आप एक बार इसको जब करेंगे ना दोबारा तो डेटर अकाउंट बना लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता उसके अंदर, उसमें क्रेडिट सेल्स निकल जाएगा टू साइड में और कुछ भी नहीं निकलेगा। क्लियर?